प्यारे दोस्तों, जब से कोरोना आया है हम घर में कैद हो गए हैं और घर में हम सबसे ज़्यादा किसके साथ समय बिताते हैं तो वो है हमारे gadgets. हमारी पढ़ाई भी अभी gadgets के सहारे हो रही है, हम हमारे मित्रों के साथ भी गैजेट से ही बात कर रहे हैं और हम हम हमारे दादा दादी, नाना नानी और बाकी सारे एक्सटेंडेड फैमिली से भी gadgets के माध्यम से ही जुड़ पा रहे हैं। पर क्या आप जानते हो कि gadgets खूब ज़्यादा इस्तेमाल करने से, उनके साथ लगे रहने से क्या-क्या दिक्कतें आ रही है? आइए आज हम देखते हैं क्या होता है gadgets के ओवर यूज़ यानी कि आवश्यकता से अधिक इस्तेमाल से। कई बच्चे ऐसे हैं जिनको कंटिन्यूअस कंप्यूटर चलाने से या टैबलेट चलाने से हाथों की उंगलियों में दर्द होने लगा है, उनके रिस्ट जॉइंट को तकलीफ़ होने लगी है, हाथ में दर्द होने लगा है, गर्दन में दर्द होने लगा है, पीठ में भी दर्द होने लगा है। सिर दर्द ये तो बहुत आम समस्या है। सिर दर्द के साथ साथ देखने को मिल रहा है आँखों में दर्द, चश्मे के नंबर बढ़ते जा रहे हैं और आँखों में एक हल्की सी पानी की परत होती है जो हमारे आँखों के लिए प्रोटेक्शन देती है, तो ये जो पानी की परत है वो कम होने लगी है कांस्टेंट स्क्रीन यूज़ से। इससे हम कहते हैं ड्राई आई सिंड्रोम। तो आँखें हमेशा चुभने चुभने जैसी लगती है, इरिटेशन लगता है और आँखों से पानी का स्रोत कम हो जाता है। तो इन बीमारियों के चलते आ, हमें ज़रूर है कि हम डॉक्टर से इसके परामर्श लें। दूसरी एक बहुत बड़ी समस्या हो रही है एक जगह बैठे रहने से, वो है वज़न बढ़ना। कुछ बच्चों ने छः छः, आठ आठ, दस दस किलो तक वज़न अपना बढ़ा लिया है lockdown के दौरान और जब से स्कूल्स बंद हो गए हैं तब से बाहर जा नहीं पा रहे हैं, फिज़िकल एक्टिविटीज़ कर नहीं पा रहे हैं और फिर लग, लगे रहते हैं घंटों तक gadgets पर, इससे उनका वज़न बढ़ रहा है। ये तो हो गई शरीर की बात, लेकिन आ, क्या आप जानते हो गैजेट यूज़ करने से हमारे मस्तिष्क पे, मन पे क्या प्रभाव होता है? सबसे बड़ी बात होती है हमारी नींद की जो साइकिल है उसमें गड़बड़ी हो जाती है। स्क्रीन में से ब्लू लाइट आती है और ये ब्लू लाइट हमारे एक हार्मोन होता है जिसे हम मेलाटोनिन कहते हैं, जो कि हमारे नींद का हार्मोन है, उसमें गड़बड़ी कर देता है। तो जब मेलाटोनिन ही नहीं होता है तो हमारी नींद उड़ जाती है। तो गैजेट के ज़्यादा यूज़ जो बच्चे करते हैं उनमें देख लीजिएगा नींद नींद की समस्या से वो परेशान रहते हैं। फिर नींद नहीं आती है तो क्या करते हैं, फिर दोबारा से गैजेट पे चले जाते हैं और फिर गैजेट और उनकी नींद कम कर देता है। इस तरीके से गैजेट हमारी उलझन बढ़ाता है, ना कि कम करता है। गैजेट पे हम लोग ज़्यादातर सोशल मीडिया पे रहते हैं। सोशल मीडिया पे हमें लाइक्स आते हैं तो अच्छा लगता है, लाइक्स नहीं आते हैं तो बुरा लगता है। किसी के कितने फ्रेंड्स हैं, मेरी फ्रेंड रिक्वेस्ट किसने एक्सेप्ट की, किसने रिजेक्ट की, किसने मुझे क्या कहा, किसने मेरे पे क्या कमेंट पास किया, किसने मुझे बुली किया, इन सब चीज़ों को लेके हम बहुत परेशान रहते हैं और हमारे लिए बहुत मायने रखता है कि मेरा सोशल मीडिया में प्रेजेंस कैसा है, इन सब चीज़ों को लेके बच्चे उलझे हुए रहते हैं। उन्हें चाहिए होता है कि मेरे इंस्टाग्राम पे इतने फॉलोअर्स हो, फेसबुक पे मेरे इतने फ्रेंड्स हो, पर इन सब चक्करों में हम हमारे जो फ्रेंड्स हैं, जो हमारे इन पर्सन फ्रेंड्स हैं, उनके साथ रिश्ता निभाना भूल जाते हैं। और अब ऐसी समस्याएं आने लगी है कि बच्चे वन ऑन वन बात ही नहीं कर पा रहे हैं, ना अपने मम्मी पापा के साथ, ना अपने फ्रेंड्स के साथ, ना अपने टीचर्स के साथ। वो तो बस इतना ही जानते हैं कि हम एक दूसरे से गैजेट के माध्यम से ही कनेक्टेड रहे। तो ये हमारी जो एक दूसरे से बात करने की, एक दूसरे से मिलनसारिता से मिलने जुलने की जो हमारी आ, ये एक महत्वपूर्ण अंग है, वो हम भूलते जा रहे हैं। और ये हमारी सबसे बड़ी एक बहुत बड़ी क्षति है, एक बहुत बड़ा नुकसान है। और जैसे जैसे हम गैजेट का यूज़ ज़्यादा ज़्यादा करने लगते हैं, हमारी मेमोरी कम होते जाती है, हमारी थिंकिंग कैपेसिटी कम होते जाती है, क्योंकि सारा कुछ रेडीमेड दे देता है हमें गैजेट, चाहे वो टीवी हो, चाहे वो टैबलेट हो, चाहे वो कंप्यूटर हो। हम जैसे जैसे जितना ज़्यादा हम ऑडियो विजुअल माध्यम से रूबरू होते रहते हैं, हमारी इमेजिनेशन की कैपेसिटी कम कम होते जाती है। तो देखा आपने, गैजेट के ओवर यूज़ से ना सिर्फ शारीरिक, मानसिक बल्कि बौद्धिक भी नुकसान है। तो इनसे दूर ही रहना बेहतर है। गैजेट का यूज़ अपने पढ़ाई के लिए कीजिए, अपने क्रिएटिविटी के लिए कीजिए, अपने दोस्तों के साथ कनेक्ट रहने के लिए कीजिए, लेकिन गेमिंग के लिए इनका यूज़ खतरे से खाली नहीं। गेमिंग डिसऑर्डर नाम से मानसिक बीमारी परिभाषित हो चुकी है और इससे कई बच्चे पीड़ित हैं। तो बचाइए अपने आप को गैजेट ओवर यूज़ से। धन्यवाद।